हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो लास्ट वीडियो में हमने बात किया था कि रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय विश्वविद्यालय के द्वारा स्पोर्ट राउंड करवाया जा रहा है, वैकेंट सीट पे उन्होंने एडमिशन करवाया जा रहा है। तो इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि किस तरह से आप फॉर्म फिल कर सकते हो, किस तरह से उस काउंसलिंग में आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। step by step हम इस पूरा बताने वाले हैं। तो पूरे वीडियो को ध्यान से देखिए कि कैसे आपको Payment करना है, दस हज़ार हज़ार एक हज़ार रुपये जो आपका फीस लिया गया है वो आपको कैसे करना है और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन या डॉक्यूमेंट जो है आपको कैसे सबमिट करना है, वन बाय वन हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। यदि कोई भी स्टूडेंट्स हमारे चैनल पर पहली बार आया है, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, वीडियो को लाइक एंड डियर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको regular ICAR UG PG and PhD का इन्फॉर्मेशन मिलता रहता है। और यदि आगे भी कोई स्पोर्ट राउंड होगा, क्योंकि अभी एक ही कॉलेज ने स्पोर्ट राउंड हुआ है, काफ़ी कॉलेज जैसे मैंने बात किया सी ए यू, उड़ीसा के एग्रीकल्चर, आर पी सी यू, ठीक है, और कर्नाटक के भी कुछ कॉलेज, धारवाड़ की कॉलेज भी स्पोर्ट राउंड करवाती है, तो उनके लिए भी आपको वीडियो मिल जाएगा for U G P G and P H D के लिए। ओके, तो उसकी अपडेट्स के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। लिंक टेलीग्राम का भी डिस्क्रिप्शन है, वो भी ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आरपीयूसी की ऑफिशियल साइट पे जाना है। देखिए यहाँ से कैसे जाओगे, R L B C A U, ठीक है, यहाँ पे ये लिंक दिया है, इस पर क्लिक करोगे, जैसे ये सर्च करोगे तो भी आपको आ जाएगा। ऐसा इंटरफेस आपको दिखाई देगा जिसमें आपका ऑफिशियल साइट है वो ओपन हो जाएगा। ये नोटिस केवल यूजी स्टूडेंट्स के लिए, पीजी पीएचडी के लिए अभी रेगुलर अपडेट्स आते रहेंगे, तो हम आपको अपडेट्स कर देंगे। ओके, क्योंकि पीजी का और पीएचडी का अभी जो है वो मॉपअप राउंड कंप्लीट नहीं हुआ है, उसके होने के बाद ही कोई वैकेंट सीट रहेगा तभी उन पे कोई नोटिस जारी होगा। तो यहाँ पे नोटिस दिया हुआ है कि उस नोटिस को डाउनलोड कर लेना है। कैसे, यहाँ पे आपको मिल जाएगा, जैसे स्टार्टिंग में ओपनिंग में आप ऑफिशियल साइट खोलोगे तो यहाँ पे एक नोटिस मिलेगा आपको यूजी प्रोग्राम के लिए। यदि वो वहाँ पे नहीं मिलता है तो आपको वो हमारे टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा, वहाँ से आप लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ से आप जा सकते हो। ठीक है, यहाँ पे पहले ही नोटिस आ जाएगा। ओके, अब यहाँ पे हम बात करें इस नोटिस की कि उस नोटिस में कैसे दिया और कैसे आप फॉर्म फिल करेंगे और Payment प्रोसेस आपको किस तरह से करना है। ठीक है, सभी अपडेट्स हम आपको यहाँ पे देने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये नोटिस आपकी ऑफिशियल साइट से जो है डाउनलोड हो जाएगा। इस नोटिस को आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे बताया गया कि वेकेंट सीट आपको मैंने पहले बता दी है, जो स्टूडेंट्स आईसीआर का एग्जाम दिया है और जिन्होंने जिन्होंने कोई भी सीट है वो आईसीआर के first round, second round, third round and fourth round and mop up round में कोई भी सीट नहीं मिला हो तो वो स्टूडेंट्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे क्या क्या दिया गया कि जनरल की सीट है वो नहीं है, इसमें मैक्सिमम जनरल की सीट नहीं है, लेकिन ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए कर सकते हैं। ओके, लास्ट डेट इसकी ध्यान में रखना कि लास्ट डेट क्या है। लास्ट डेट इसकी 20 डेट है, 20 तारीख तक आपको लास्ट इसमें जो है एडमिशन प्रोसेस के लिए आप जो अप्लाई कर सकते हो। अब करना कैसे अप्लाई वो हम यहाँ पे बता देते हैं। ठीक है, सबसे पहले आपको ये एड्रेस में ध्यान में रखना है। ठीक है, कौन सा एड्रेस जो आपको यहाँ पे दिखाया गया है। ओके, ये एड्रेस आपको ध्यान में रखना है।
अब ये एड्रेस क्या काम आएगा, ये आपको एड्रेस जो है इसमें ये आपका ऑफलाइन प्रोसेस चलने वाला है। कैसे करोगे तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स पहले सबसे पहले इन सारे जितने भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे बताए गए हैं, देखो यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट्स हैं, इन डॉक्यूमेंट्स को आपको कॉपी करवाना है, एक एक कॉपी आपको इस अपने पास रखना है, ठीक है। उसके बाद में आपको फॉर्म फिल कर देना है। फॉर्म का कौन सा फॉर्म है इसका आपको कॉपी निकलवा लेना है। और यहाँ पे तो दिख रहा है आपको Rani Lakshmibai central agriculture Jhansi application form, यहाँ पे आपको लिखना है, आपका फ़ोटो यहाँ पे अप्लाई कर देना है, एक फ़ोटो यहाँ पे लगा के अपना नाम, gender, father name, mother name, Aadhaar card, Aadhaar card number यहाँ पे, उसके बाद कौन सा यूजी स्टूडेंट हो, कैटेगरी आपका पूरा ये मेंशन कर देता है, ऑल इंडिया रैंक कितना आपका, रजिस्ट्रेशन नंबर कितना आपका, ओके। और उसके बाद में आपका fees detail, application fees detail, आपका ट्रांजेक्शन आईडी और डेट, मतलब जो भी आप PYMENT करोगे हज़ार रुपये आपका जो PYMENT होगा, एक हज़ार जो रुपये PYMENT होगा उसका ट्रांजेक्शन आईडी यहाँ पे आपको और डेट कौन सी डेट को आपने PYMENT किया है वो यहाँ पे मेंशन कर देना है, डेट और किस मतलब कहाँ से आप हो, जैसे कोई स्टूडेंट राजस्थान से है, कोई मध्य प्रदेश से है, तो यहाँ पे लिख देना और उसका एड्रेस लिख देना कि किस कितना जो आपका एड्रेस, और यहाँ पे आपको साइन मार देना, साइन कर देना। उसके बाद अपना ईमेल आईडी, जो ईमेल आईडी दे जो एक्टिव हो, उसका मोबाइल नंबर भी वही दे जो आपका एक्टिव हो, ठीक है। ये फॉर्म आपको फिल करना है, ठीक है, अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर हम एक बार आपको बता देते हैं कैसे फॉर्म फिल करोगे। यहाँ पे अपना इसका कॉपी निकलवा लीजिए, कॉपी, ठीक है। इसका कॉपी निकालने के बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर, एप्लीकेशन आपका अपना नाम लिख दीजिए, जेंडर आप मेल है या फीमेल है दोनों मेंशन कर दीजिए, father name, mother name, Aadhaar card number आपको मेंशन करना है। प्रोग्राम में आप यूजी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो यूजी दे देना है यहाँ पे। और उसके बाद में आपको कैटेगरी, जो भी आपका जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी है आपका कैटेगरी, वो आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिए। उसके बाद में आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपका कितना है वो आपके एप्लीकेशन फॉर्म में दिया होता है, पहले आपके आपको पता होगा, और आपके एप्लीकेशन पासपोर्ट, तो उसमें से रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। उसके बाद में आपकी ऑल इंडिया रैंक कितनी है वो यहाँ पे मेंशन कर देनी है, ओके। देन हम बात करें कि आ, कौन सा, ठीक है, एप्लीकेशन फ़ीस डिटेल, जो आप फ़ीस करोगे एक हज़ार रुपये, वो कैसे करना है वो भी हम बताएंगे। एक हज़ार रुपये जो फीस है आपका वो PYMENT करके उसकी ट्रांजेक्शन आईडी एंड जो आपकी डेट है, किस डेट को आपने किया है वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देनी है, डेट आपका प्लेस, ठीक है, कौन से स्थान से हो ये आपको समझ में आ गया। फिर से मैंने समझा दिया, एड्रेस आपको देना, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर। अब आपको मन में आ रहा होगा कि PYMENT कैसे करना है, ठीक है। PYMENT करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे देख रहे होंगे कि इस एड्रेस पे जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है, ये जितने डॉक्यूमेंट्स उनकी कॉपी और वो फॉर्म, फॉर्म की कॉपी आपको इस एड्रेस पे आपको जो है पोर्ट करवा देनी, मतलब समझ रहे हो आप, जो है उनके पास पोस्ट ऑफिस से उनके थ्रू पहुंच जानी चाहिए, ओके। तो इस एड्रेस पे आपको आ, सेंड करवा देनी है, वो 20 तारीख तक वो उनके पास पहुंच जानी चाहिए, ठीक है। तो इसमें आप जल्दी कीजिएगा, लेट करोगे तो आपको ही नुकसान हो जाएगा। एड्रेस आपको यहाँ पे दे रखा है, इस एड्रेस पे आपको सेंड करवाना है, ठीक है। अब यहाँ पे एक हज़ार रुपये कैसे आपको फीस PYMENT करना है तो उसकी बात कर लेते हैं। उसको सबसे पहले आपको ऑफिशियल साइट पर जाना होगा, वहाँ पर ई PYMENT का ऑप्शन होगा, ठीक है। तो चलिए एक बार हम आपको PYMENT करके अब आपको PYMENT कैसे करना है वो आपको ऑफिशियल साइट पे आना है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है डॉक्टर रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय विश्वविद्यालय, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जैसे नीचे की स्क्रॉल करोगे तो स्क्रॉल करने के बाद, ठीक है, आपको यहाँ पे नोटिस भी मिल जाएगा। नोटिस के बाद यहाँ नीचे ई PYMENT नाम का एक ऑप्शन होगा। देखो यहाँ पे आप देख सकते हो ई PYMENT नाम का एक ऑप्शन आ रहा है आपके सामने। इस पर आप जस्ट क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आप देख सकते हो इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद एक न्यू ऑफिशियल साइट खुल जाएगा। इस ऑफिशियल साइट को खोलने के बाद एक आपको जो है एस बी आई से, ठीक है, एक हज़ार रुपये का PYMENT करना है। अब कैसे करना है, पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे भी फिल करना पड़ेगा ऑनलाइन में। तो यहाँ पे जैसे ये इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा, इस इंटरफेस को खुलने के बाद यहाँ पे आपको आई हैव दिख रहा होगा, इस पे आप ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, ठीक है। ऐसे ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, तो इस पर आप जस्ट क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो न्यू साइट ओपन फिर से हो जाएगा स्टेट बैंक का। उसके बाद में आपको अपनी डिटेल्स यहाँ पे देना होता है, ठीक है, कि कौन से इंस्टीट्यूट से हो, क्या हो क्या नहीं हो। उसके बाद आपके पास यहाँ पे आएगा स्टेट ऑफ कोऑपरेट, तो यहाँ पे आपको उत्तर प्रदेश, ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखना है, यूपी आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। नीचे नीचे आप स्क्रॉल करोगे तो उत्तर प्रदेश का आपके पास ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। जैसे मैं आपको आपको डाल के दिखा रहा हूँ, ये उत्तरा उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड के ऊपर उत्तर प्रदेश आएगा, ठीक है। जस्ट इस पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश पे आपको जस्ट क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आएगा टाइप ऑफ कॉपरेट, तो यहाँ पे लिखना है एजुकेशन इंस्टीट्यूट, ठीक है, ये आपको क्लिक किया, ठीक है, आपको समझ में आ रहा होगा। उसके बाद आपको गो कर देना है। जैसे आप इस पर गो करेंगे, गो करने के बाद यहाँ पे आएगा सिलेक्ट इंस्टीट्यूट, तो आर एल बी सी यू मतलब डॉक्टर रानी लक्ष्मीबाई पे आप करना चाहते हो तो R L B C A U, जैसे आप करेंगे तो ये ऑप्शन आ जाएगा। ये ऑप्शन आने के बाद यहाँ पे सबमिट कर देना, ठीक है। सबमिट करने के बाद नीचे आपको स्टेट, अभी यहाँ पे आपका सिलेक्ट PYMENT कैटेगरी आएगा, तो इस पर आपको करना है R P R P R L B C A U fees, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपका न्यू यहाँ पे आ जाएगा रोल नंबर या आईडी नंबर, तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। उसके बाद आपका यहाँ पे नेम, और उसके बाद यहाँ पे आपका फादर नेम डाल देना है। फादर नेम डालने के बाद फादर नेम डालने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट कैटेगरी, तो जिस भी आप कैटेगरी से, चाहे आप general, OBC, S C, S T जो भी है आपका, वो यहाँ पे कर देना है। देन उसके बाद हम बात करें, नीचे स्क्रॉल करें तो आपका रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है। कोर्स, कौन से कोर्स के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो, बीएससी है आपका, ठीक है, एमएससी नहीं है, बीएससी के लिए। उसके बाद में सिलेक्ट सब्जेक्ट, यहाँ पे कौन से सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो वो भी आप कर सकते हो, ठीक है। देन आपका यहाँ पे बात करें फीस, उसके बाद में आपका यहाँ पे कितना आपका एक हज़ार रुपये फीस रहेगा, ओके। देन आप रिमार्क डाल सकते हो। उसके बाद में नाम, डेट ऑफ बर्थ और उसके बाद मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी यहाँ पे डाल के, और यहाँ पे जो टेक्स्ट दिया हुआ है, ठीक है, देखो यहाँ पे ये दिया गया है तो जी एन डब्ल्यू के थ्री, तो ये डाल दीजिए। ये डालने के बाद यहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा, ठीक है। सबमिट करने के बाद आपका फीस PYMENT भी प्रोसेस भी हो जाएगा, ओके। देन आपके पास PYMENT का ऑप्शन आ जाएगा, PYMENT कर दीजिएगा और यहाँ पे आपको दिखा रखा है। और यदि कोई इश्यू होती है तो आप यहाँ इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। और ऊपर की और नीचे की यार स्क्रॉल करें और यहाँ पे PYMENT डिटेल भी हो जाएगा। ओके, तो पूरा प्रोसेस करके यहाँ पे फीस एक हज़ार रुपये करके आप जो है यहाँ पे PYMENT प्रोसेस कंप्लीट कर दीजिए। ओके, देन यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन आएगा, सबमिट के बाद PYMENT का ऑप्शन डाल के यहाँ पे हो जाएगा। ओके, तो चलिए आज इस वीडियो में आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे कोई भी डाउट, कोई भी प्रॉब्लम हो या कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप हमें जो है डाउट या कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें से पूछ सकते हो। तो चलिए आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। तो यहाँ पे PYMENT हिस्ट्री सब दिखा देगा आपको। ओके, तो सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है, तो वो एक बार चेक आउट कर लीजिएगा। चलिए आज इस वीडियो में इतना ही।